इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे आप लोग Flipkart से अपना एटीएम कार्ड यूज करके, अपना debit card यूज करके आईफोन जैसे बड़े बड़े मोबाइल यहाँ से बिल्कुल आप लोग अपने एटीएम को यूज करके ले सकते हो। लेकिन सबसे पहले तो आपको अपने एटीएम कार्ड का एलिजिबिलिटी चेक करना होगा कि कितने रुपए तक आपको यहाँ पर ईएमआई पर फ़ोन मिल सकता है। तो सारा कुछ इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। अगर आप लोग कहीं भी मिस करते हो तो फिर आपको अब यहाँ पर मोबाइल नहीं मिल पाएगा। तो सबसे पहले तो आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर में आपको अगर Flipkart पर कोई अपडेट आया है तो सिंपल सा अपडेट कर लेना है। अगर कोई अपडेट नहीं आया है तो यहाँ से आप लोग डायरेक्टली ओपन कर सकते हो। अब डायरेक्टली ओपन करने के बाद यहाँ से आप लोग को जो भी प्रोडक्ट लेना है, अगर आप लोग को मोबाइल लेना है, शूज लेना है, कोई सा भी मोबाइल लेना है तो सबसे पहले इस पर आपको क्लिक कर देना है जो भी आपको मोबाइल लेना है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एटीएम कार्ड का एलिजिबिलिटी चेक लास्ट में करना बताऊंगा। तो यहाँ से सबसे पहले तो आपको अपना मोबाइल सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपको मोबाइल को परचेस करना है। तो यहाँ पर अभी आप लोग देख सकते हो T two pro five G. आपको अगर कोई सा भी यहाँ से मोबाइल लेना है तो सिंपल सा उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप लोग इस मोबाइल का प्राइस देख सकते हो कि अभी लगभग बाईस हज़ार रुपया है और आपको हर मंथ छत्तीस सौ सैंतीस रुपया देना होगा। लेकिन यहाँ पर आपको H D F H D F C का क्रेडिट कार्ड लगाना पड़ेगा। लेकिन हमारे पास अभी कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है, हम लोग सिर्फ अपना debit card यानी एटीएम कार्ड यूज करके यहाँ से मोबाइल को लेने वाले हैं ईएमआई पर, वो भी। तो सबसे पहले तो अगर आपका मोबाइल का कोई कलर वगैरह यहाँ से आपको चेंज कर सकते हो, जो भी आपको कलर पसंद हो। यहाँ से रैम स्टोरेज जो भी आपको लेना है यहाँ से आप लोग चेंज भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से आप लोग इसकी क्वालिटी जो भी कुछ देखना है देखकर यहाँ से आप लोग को सिंपल सा क्लिक कर देना है। यहाँ पर गेट नो कॉस्ट ईएमआई, अब इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद इसके साथ साथ अगर आप लोग कोवर वगैरह लेना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग इसे ऐड कर सकते हो, नहीं तो आप लोग को स्किप एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना। अब जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका एड्रेस आ जाएगा। तो चाहो तो आप लोग चेंज एड्रेस पर क्लिक करके इसका एड्रेस डायरेक्ट आप लोग चेंज भी कर सकते हो।
लेकिन हमें इसी एड्रेस पर चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है और फिर आप लोगों को यहाँ पर कंटिन्यू विथ ईएमआई पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका नेक्स्ट पेज ओपन होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑफर चल रहा है, जहाँ पर कि आप लोग को 2000 का डिस्काउंट भी मिल सकता है। तो सिंपल सा इस पर अगर आप लोग क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप लोग को क्रेडिट कार्ड मांगा जा रहा है, लेकिन हमारे पास कोई क्रेडिट कार्ड नहीं है, हमारे पास सिर्फ डेबिट कार्ड है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो no cost EMI debit card. तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें अभी डेबिट कार्ड यूज करके मोबाइल को परचेस करना है। यहाँ से आप लोग को थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल कर देना है एंड यहाँ पर आप लोग को credit debit card ATM card simple सा इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही इस पर आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपका एटीएम का यहाँ पर एटीएम कार्ड मांगेगा एंड यहाँ से आपको मंथ और एक्सपायरी मंथ सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सीसीबी सेलेक्ट करना है। लेकिन अभी यहाँ पर जैसे ही एटीएम कार्ड का अकाउंट नंबर डालोगे, अमाउंट अकाउंट नंबर डालोगे तो यहाँ से आप लोग डिटेल डालते हो तो अभी आपको पैसे को पेमेंट करना पड़ जाएगा। लेकिन मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा कि आप लोग को अपने एटीएम कार्ड का ऑफर चेक करना है कि कैसे आपको कितने रुपये का ऑफर मिलेगा, ईएमआई पर कैसे ले सकते हो। इसके लिए सबसे पहले तो आपके पास अगर एसबीआई का यहाँ पर डेबिट कार्ड है, एटीएम कार्ड है, तो सबसे पहले तो इस कोड पर आपको मैं एसएमएस करना होगा। जैसे इस कोड पर आपको लिखना है D C E M I, simple सा इसे आप लोग को कैपिटल अक्षर में लिखकर सेंड करना है। अगर आपके पास HDFC बैंक है तो सिंपल सा आप लोग को इस कोड को डालना है और उसके बाद यहाँ से आप लोग को उसको इस पर सेंड करना है M Y H D F C. Simple सा इस पे आपको कैपिटल लिखना है। उसके बाद अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक है तो इस कोड को डालकर यहाँ से आप लोग को DCMI लिखना है, जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। उसके बाद एक स्पेस देना है और उसके बाद अपने डेबिट कार्ड का चार अंक यहाँ पर सेंड करना है इस नंबर पर। और सेम तरीका यहाँ से आप लोग एक्सिस बैंक का भी है, तो इसके लिए सिंपल सा वही इस नंबर पर यहाँ पर सेम वही भेजना है। तो अगर आप लोग मेरे पास ऑलरेडी एसबीआई का अकाउंट है, अगर आपके पास कोई सा भी बैंक का एटीएम कार्ड है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपके पास कौन सा बैंक का एटीएम कार्ड है, मैं उस पर और वीडियो बना दूंगा। फिलहाल तो ये चार अब चार बैंक के लिए ये वीडियो है। तो सबसे पहले तो मेरे पास एसबीआई का है। तो यहाँ से आप लोग को डायलर ओपन कर लेना है। अब जैसे ही डायलर ओपन करोगे तो यहाँ पर इस कोड को डाल देना। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी मैसेज को सेंड कर रखा है, जो कि मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पर इस कोड को डालकर यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने कोड को यहाँ पर डाला था और यहाँ पर सेंड किया था डी सी एम आई। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो उधर से मैसेज आया, your requested has been successfully forward bank your the shortly receive the response. यहाँ से आपको साफ साफ बता रहा है कि जिन्होंने बैंक से बैंक को भेज दिया है और बैंक आप लोगों को अब बताएगा कि कितने रुपए तक आप लोग ईएमआई पर ले सकते हो। तो इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। अभी आप लोग टाइम देख सकते हो कि साढ़े छः हो रहा है, लेकिन यहाँ से आप लोग को अभी भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि क्योंकि अभी तो बैंक बंद हो गया होगा। तो आप लोग एक बात ध्यान रखना, जब भी आप लोग इस मैसेज को करो तो कम से कम आप लोग को 10 बजे से लेकर 5 बजे तक करना है, लेकिन यहाँ पर टाइम ओवर हो चुका है इसलिए नहीं आ रहा है। जब आप लोगों को यहाँ पर वो कोड मिल जाएगा, उसके वहाँ पर जब आप लोग को बता दिया जाएगा कि इतना रुपए तक आप लोग ईएमआई पर फ़ोन ले सकते हो, तब आप लोग को यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद अपना एटीएम का यहाँ पर नंबर डालना है। उसके बाद सीसीबी डालकर यहाँ से आप लोग को गेट ऑफर आ जाएगा और उस पर आप लोग को क्लिक करके मोबाइल को ऑर्डर कर लेना है। अब आपका मोबाइल सिंपल सा आपके एड्रेस पर पहुंच जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग Flipkart se emi पर मोबाइल ले सकते हो। तो अगर आपके पास इन सभी बैंकों का एटीएम कार्ड नहीं है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपके पास कौन सा बैंक का एटीएम कार्ड है, मैं उस पर आपके लिए वीडियो ला दूंगा। तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो चलिए तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।